मस्ते मैं डॉक्टर येश्विलनकर और आप देख रहे हैं माइंडफुलनेस फॉर हिल्प ये यूटूब चैनल माइंडफुलनेस समझने से पहले अपने मंद की प्रक्रिया कैसी होती है ये भी समझना आवशक है तो मन भावना बुद्धी इस बारे में आपके मन में कोई सवाल है तो मैं एक वाटसप नंबर देता हूं वहां आप मेसेज करके वह सवाल पूछ सकते हैं उन सवालों की चर्चा हम इस चानल में करेंगे तो वैसा ही एक सवाल आया है हम जो कारिय करते हैं वह मन से करते हैं या बुद्धी से करते हैं तो कोई भी कारिय करना चाहिए यह decision मन लेता है या बुद्धी लेती है बहुत ही अच्छा सवाल है इसके लिए हमें मन याने कि क्या यह समझना चाहिए तो मन जिसे हम अंतर विश्व ऐसा कर सकते हैं अपने अंदर जो कुछ होता है उसे हम मन ऐसा कर सकते हैं तो मन में पहला पाठ होता है ध्यान देना याने कि हम ऐसा करते हैं अगर कोई बात समझ नहीं गई तो वहां आपका मन नहीं था तो मन याने की ध्यान तो मन का एक पाठ है ध्यान देना जहां अपका ध्यान होता है उसका ग्यान अपको होता है जहां ध्यान नहीं होता उसका ग्यान नहीं होता अब ध्यान देने के बाद अपको उसका अकलन होता है याने की ये क्या हो रहा है यह आवाज कौन सी है, यह सामने जो कुछ दिख रहा है उसका अर्थ क्या है, शरीर में जो कुछ हो रहा है उसका अर्थ क्या है, मैंने जो कुछ सुना उसका अर्थ क्या है, यह कौन करता है, इससे हम गुद्धी ऐसा कहते हैं, तो गुद्धी का अर्थ, इंटलेक का अर्थ यह जो information हमें ध्यान देने के बाद मिलती है उस पे processing होकर उसे एक meaning दिया जाता है उसका मतलब क्या है वो जो कुछ समझती है उसे हम बुद्धी कहते है वैसे ही बुद्धी को ही decision लेने की capacity ऐसा भी कहा जाता है तो जब यह अकलन होता है तो यह ठीक है या गलत है ऐसे activity अब करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए यह कौन चूज करता है तो ideally बुद्धी ने उसे चूज करना चाहिए लेकिन ऐसा होता नहीं तो बहुत बार हम जो कुछ निरनय लेते है वो भावना उनके साथ लेते है तो भावना ये भी मन का एक पाठ है मन में जब अकलन होता है इस अदमी ने मुझे गाली दी तो मेरे मन में भावना पैदा होती है वो गुसा हो सकता है दूख हो सकता है डर हो सकता है तो ये जो सब कुछ भाव है जो विच्चार के कारण पैदा होते है तो भावना और विच्चार आकलन होने के बाद होते है जब भी किसी ने मुझे गाली दी और ये गाली है ऐसा आकलन मुझे हुआ तो मन में विच्चार आती है या ऐसा क्यूं करता है और इस विच्चार ज तो एक ही तरह की विच्छार जब जब बार बार आते हैं तब हम उसे भावना कहते हैं अब यह भावना जब तीवर होती है याने की इंटेंस होती है तो बुद्धी को समय नहीं मिलता क्या अच्छा है क्या बुरा है यह सोचने का और यह भावना ही अपना डिसीजन लेती है और भावना जब decision लेती है तो जो कुछ कुरुती वो सुजाव देती है उसके क्या-क्या परिणाम होगे उसका कुछ विपरित परिणाम होगे क्या ये सब भावना विचार नहीं कर सकती해 क्योंकि भावना जब होती है तब हमें दूसरे तरह के विचार ही नहीं आते हैं जो जैसी भावना है वो ऐसे ही विचार आते हैं और इसलिए भावनाओं के चपेट में आकर हम जो कुछ decision लेते हैं उसे ही impulsive behavior ऐसा कहते हैं तो impulsive behavior जब होता है तब उनके क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं उस कृती के क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं अच्छा क्या हो सकता है बुरा क्या हो सकता है ये कृती न करके कोई दुसरे option है क्या ये सब जो कुछ thinking process है वो करने का time ही अपने brain को नहीं मिलता है और वो to run order देता ह सब्सक्रिदाइए और हम कृति करते हैं तो जब हम ऐसी इंपलस उकृति करते हैं तो कृति करने वाली भावना होती है लेकिन जब हम इसी impulsive कुरुती नहीं करते कोई भी action लेने के पहले उसके positive negative क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं यह हम सोचते हैं तो हम बुद्धी का इस्तिमाल करते हैं और ऐसा सोचने के बाद एक option हम choose करते हैं वही decision लेते हैं तो decision लेना यह बुद्धी का कारिया है और अगर अपना decision ठीक होना चाहिए तो बुद्धी का use करना चाहिए ठीब भावनाओं के चपेट में आकर decision लेना यह कई समय गलत हो सकता है और यही mindfulness effective होती है तो भावनाओं की तीवरता intensity अगर हमें कम करनी है तो mindfulness की practice करनी होगी तो mindfulness याने की मेरे मन में इस क्षण यह भावना है यह विचार है इस पर ध्यान देना और उस भावनाओं के करण शरेर में कुछ हो रहा है क्या उस पर ध्यान देना और उसका स्विकार करना याने कि उससे तुरंत reaction नहीं करना ऐसा जब हम करते हैं बार बार करते हैं तो भावनाओं की intensity हम कम करते हैं और भावनाओं के intense होने के कारण जो हम गलत decision ले सकते हैं वो हम कम कर सकते हैं तो आपके सवाल का जवाब यह है अपने मन के जो different अंग है उसमें एक है भावना दुसरी है बुद्धी तो बुद्धी का इस्तेमाल करने से decision लेना चाहिए भावनाओं के प्रभाव में आकर decision नहीं लेना चाहि जन्यवाद अपके मन में भी ऐसे कोई सवाल है तो आप जरूर पूछें